Age just a number. The age of 57 लोग अपने रिटायरमेंट की सोचते हैं। मैं आज आपको ऐसे शख्स से मिलाने जा रही हूँ जो 64 इयर्स के हैं, इतने फिट model हैं, actor हैं, तो सीधे उनके पास चलते हैं और बात करते हैं उनके फिटनेस के राज का। Dinesh Mohan जी, आपके फिटनेस का राज क्या है?
थैंक यू, आपने इतना अच्छा इंट्रोडक्शन दिया मेरा। मेरे फिटनेस का ऐसा कुछ राज नहीं है, मतलब कोई भी इस लाइफस्टाइल को अपना सकता है। मैं अच्छा पहनता हूँ, अच्छा खाता हूँ, अच्छा सोचता हूँ और अपना ध्यान रखता हूँ। That is the only.
But आजकल जो मैंने यंगेस्ट एज के लोग देखे हैं, जिम में जा रहे हैं, स्टेरॉइड ले रहे हैं और मतलब कुछ कुछ ऐसे भी हैं जो स्टेरॉइड इतना हैवी ले लेते हैं कि उनकी डेथ हो जाती है। तो ये कहाँ तक सही है?
देखिए, शॉर्टकट का ज़माना है, मुझे लगता है ये वाला जो आजकल दौर चल रहा है, और स्पेशली मैं यंगस्टर्स को दोष नहीं दूंगा, सभी एज ग्रुप के लोगों को यह है कि कुछ भी अचीव करना है तो ऐसे अचीव हो जाए, तो उसके लिए ये सारे शॉर्टकट्स हैं। और फिर मिसगाइड करने वाले लोग जिम में जाते हैं, जो जिम के लोग हैं उन्होंने अपने सब्सटेंस बेचने हैं, जो भी कह लीजिए, मैं किसी एक पर्टिकुलर उसका वो नहीं बोलता।
जी। ट्रेनर टाइप के,
और सबको शॉर्टकट चाहिए कि जैसे आप दिख रहे हो ऐसा मैं क्यों नहीं दिख सकता, तो उस चक्कर में वो फिर
तो मतलब एक दूसरे की होड़ करना, आप ये कहना चाहते हैं कि मतलब जैसे हाँ, ये भी बोल सकते हैं।
विजिबिलिटी का ज़माना है, सब एक दूसरे को देख के ही आगे बढ़ रहे हैं और जी रहे हैं।
हम्म। तो Dinesh Mohan कौन है? इस मुकाम पर जो वो पहुंचे हैं उसका राज क्या था, कितना स्ट्रगल किया, क्या-क्या उतार चढ़ाव आए, वो जानना चाहूंगी।
देखिए, फिर से वही बात है, अगर मैं एक प्लान करके आता, एक टारगेट बना के आता तो सब कुछ ब्रेक डाउन करके मैं आपको बता पाऊँगा, मगर ऐसा कुछ नहीं था। जब मैं अपने depression से या जो भी मुझे इश्यूज थे, बारह तेरह साल जो मैं बीमार रहा, जब मैं उससे निकला तो मेरा सिर्फ एक ही प्लान था कि अब मुझे जीना है, और जो काम पहले नहीं कर सका मैं इतने साल, बिकॉज वो जीवन का प्राइम पीरियड जिसे कहते हैं, यंग एज, हाँ जी, तो वो उसी स्ट्रगल में मेरा निकल गया था।
सबकी लाइफ में आता है वो।
तो कुछ भी प्लान नहीं किया था, बहुत रैंडमली ऐसे ही कहीं पे गया, किसी ने सजेस्ट किया कि आप ये क्यों नहीं ट्राई करते, और मैं सोच रहा था कि यार क्या करूं जिससे थोड़ा टाइम पास हो, थोड़ा इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, थोड़ा सोसाइटी में लोगों से मिलूँ जुलूँ, क्योंकि घर पे बंद रहा था बहुत ज़्यादा।
अच्छा, ये घर पे बंद रहना किस वजह से हुआ था?
कुछ मेरे पर्सनल इश्यूज थे, सर्कमस्टांसेस थे, जिनकी वजह से मैं depression से सफ़र करने लग गया।
ओके। depression में भी आए।
जी।
लगभग कितना समय आप depression में रहे थे?
देखिए, एक ऐसी ये बीमारी नहीं है depression जिसको मैं कहूँ कि यहाँ से शुरू हुआ और यहाँ पे हाँ, हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता कि वो कब आपको उसने घेर लिया और पूरी तरह से अपने काबू में ले लिया।
बहुत टॉक्सिक हो जाता है। इंसान मुझे लगता है कहीं ना कहीं खोखला सा हो जाता है इस चीज़ में आके कि उसको कुछ समझ में नहीं आता, वो चीज़ फिर उसको लगता है कि यार मेरी लाइफ बर्बाद है, मतलब इसके आगे मेरे लाइफ कुछ भी नहीं है, मेरी लाइफ में कोई भी नहीं है, no one is there for me
जी, सही बात है और हमारे देश में थोड़ा स्टिग्मा अटैच्ड है कि पागलपन कह देते हैं इसको और ये वो, तो हम लोग अंदर दबा के रखते तो अब मुझे ये नहीं पता कि कितने साल मैंने खुद को भी नहीं बताया कि मैं depression में हूँ, मगर जब मैं पहचानने लग गया वो लगभग 2004 में, मेरा ख्याल है उस टाइम 43 इयर्स का था और वहाँ से फिर वो बीमारियाँ जो है वो कई लगती गई क्योंकि मुझे ईटिंग डिसऑर्डर था कि मैं मतलब बिना बताए हुए और ऑड टाइम पे किसी को पता न लगे चोरी चोरी जो है खा जाता था बहुत कुछ।
बोलते हैं, रखते हैं। ओके। ओके। ओके, इस बीमारी में ये होता है।
हाँ जी, तो ये दो चीज़ें कंबाइन हुई तो मेरा वेट बढ़ने लग गया और वेट बढ़ने की वजह से बहुत सी बीमारियाँ लग गई।
वेट कितना बढ़ा था आपका?
मैं जब लास्ट मतलब जहाँ से मैंने ठीक होना शुरू किया आई वाज 135 केजीज़ जी। तो और फिर मुझे एक लॉस ऑफ मोटर फंक्शन एक बीमारी होती है, वो हो गई बीच में अराउंड 2009 में जाके, तो वो फिर मैं बेड से लग गया क्योंकि उसमें आप चल फिर नहीं सकते उस बीमारी में, तो वेट बढ़ता रहा, बीमारियाँ वो तो जब ये सोचा कि नहीं यार अब मतलब आप मतलब ऑलमोस्ट डेड तो आप हो ही, तो अब क्या हो जाएगा, मतलब अगर कोशिश करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मर जाओगे, तो मरे हुए।
ओके। इस मोमेंट में कोई था आपका मतलब फैमिली रिलेटिव या फिर?
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए मैं बाकी सब लोगों को भी यही कहना चाहूँगा कि कम्युनिकेशन जो है वो depression में बहुत ज़रूरी है। आप अपने मन की बात नहीं कर पाते तो वो भी आपको बहुत एक अलगाव की स्थिति में, अस्वाद की स्थिति में, depression में ले जाता है।
ज़रूरी है। जी। हो जाता है।
तो मैं बहुत लकी था कि मेरी छोटी सिस्टर, ब्रदर इन लॉ बहुत सपोर्टिव थे, वो साथ थे, तो वो एनकरेज करते थे कि नहीं भाई आप फ़र्क पर्सनैलिटी थे और अब आप कैसे हो।
ओके, how sweet.
तो उनको लेट डाउन ना करने की वजह से मुझे लगा कि यार ये लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं तो तुम खुद को भी सपोर्ट करो थोड़ा।
और भाई का होता है, भाई ना कहीं ना कहीं अपनी बहनों से बहुत अटैच होता है, सबसे मेनली ना छोटी बहन से ये चीज़ होता है, क्योंकि मैं भी अपने घर में लाडली हूँ, सबसे छोटी हूँ, तो अपने भाइयों की मतलब होता है ना लाडली, बिल्कुल पैम्पर्ड करके रखना, जो बोल दिया वो चीज़ होनी ही होनी है, तो यही से।
जी, कुछ हालात ऐसे हो गए थे कि ब्रदर्स जो हैं मेरे वो अपनी अपनी लाइफ में बिजी थे, उनके सब ग्रोइंग अप चिल्ड्रन थे, तो इतना समय मुझे नहीं दे पाते।
ओके। हम्म।
तो बेसिकली मेरी मदर और मेरी सिस्टर, तो वो बहुत डिवोटेड थे और उन्होंने ही सपोर्ट किया और खैर वो एक पीरियड ख़त्म हो गया।
अच्छा।
तो जब डिसाइड किया कि नहीं मुझे उसमें से निकलना है, तो फिर चीज़ें जो है वो ऑटोमेटिकली जैसे कहते हैं ना खट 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 खट।
आप मोटिवेट हो गए, मतलब आपको मोटिवेट करने वाले आपके फैमिली मेम्बर्स आपके साथ थे।
जी।
मेनली होता है ना कि अपने साथ होने चाहिए, फिर तो इंसान दुनिया से जीत लेता है। ये बात कहीं ना कहीं सच है कि अगर अपने साथ हो तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता हमारा।
बिल्कुल सच। करेक्ट।
तो आपके अपने ही साथ थे, मतलब आप क्रेडिट अपनी फैमिली को देते हैं कि मेरी फैमिली की वजह से आज मैं इस मुकाम पर हूँ।
हाँ, तो बस उसी वजह से फिर वो 101% 101% ऊपर वाला और मेरा परिवार, ये अगर ये दो फैक्टर्स ना होते तो फिर ये सब होना नहीं। बस डिसाइड किया कि वेट लॉस करना है, क्योंकि माइंड में कहीं कनेक्शन था कि मोटे होने की वजह से बीमारियां लग रही हैं, डॉक्टर यही कहते थे।
तो लगभग कितना समय लगा आपको वेट लॉस करने में?
देखिए वेट लॉस तो मैंने बहुत जल्दी कर दिया, 9-10 महीने में 45 केजीज मैंने।
ओके,
हाँ जी।
45 केजेस।
वो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये था कि एक मुझे बहुत अंदर से एक वो था कि मुझे कुछ करना है, मुझे इस सिचुएशन को चेंज करना। तो दिन रात मेरे दिमाग में एक ये ऑब्सेशन जिसको कहते हैं ये बैठ गई थी। तो उस चक्कर में मेरे को अगर डाइटिशियन कहते थे कि आज तुमने इतना खाना है, तो मैं उसको भी ऑफ कर देता। तो इस वजह से जो है वो जो मेरा एंथुजियाज्म था कि तो बस वो वेट लॉस हुआ तो
एक टाइम पे खाना, मतलब आप ऐसे बोल रहे थे कि मुझे एक बीमारी लगी थी जिसकी वजह से मुझे भूख लगती रहती थी, हर टाइम मैं खाता था, फ्रिज का सारा सामान, चॉकलेट्स हो गई, फ्रूट्स हो गए, जूस हो गया, फिर एक टाइम से बदल जाना, उसमें कितना टाइम लगा आपको?
जी।
और माइंडसेट भी करना पड़ता है।
नहीं, मेंटल शिफ्ट करने में तो मुझे कोई टाइम नहीं लगा, क्योंकि मैंने जिस दिन डिसाइड किया कि आज मतलब मैंने अब वेट लॉस करके अपनी सेहत जो है वो ठीक करनी, उसी पल से मैंने चीट करना बंद कर दिया।
ओके। हम्म।
बिल्कुल, एकदम।
लॉयल थे, मतलब इस चीज में लॉयल।
मतलब इतना लॉयल हो गया, आप यकीन मानिए कि जो टिपिकल फूड्स है जो सबको अट्रैक्ट करते हैं, जैसे मीठा है क्योंकि हमारा कल्चर है, उन सबसे मुझे एवर्शन हो गया।
हम्म। और आप तो आई थिंक पंजाबी भी हो, पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हो, तो छोले चावल, राजमा चावल।
हाँ, हाँ, छोले चावल तो एक तरह था, वो हलवे वगैरह बहुत बनते थे और खीर हलवा ये वो, तो उन सबसे एवर्शन हो गया।
हम्म।
मुझे लगता था ये ये इनकी वजह से ही मैं जो हुआ है वो हुआ है।
तो खाने से इंसान क्या फैटी हो जाता है, ये बात है क्या कहीं ना कहीं सच?
तो किस चीज़ से होगा आप बताइए?
नहीं, मुझे लगता है कि इंसान अगर खुश भी रहे ना तो भी शायद,
तो तो उसे खाने से कनेक्टेड होता है ना सब कुछ।
हाँ, नहीं नहीं, कुछ लोग खुशी में भी नहीं खाते, मैंने ये भी देखा है कि वो ऑटोमेटिकली फूलने लग जाते हैं।
तो तो ऐसा फिर तो फिर तो प्यार में वेट लॉस हो जाना चाहिए, भूख नहीं लगती।
मोस्टली लोगों का होता है प्यार में weight loss।
<laughs> I don't know, खैर jokes apart, the thing is के मेरे को ये था कि हाँ मुझे करना है, तो वो फिर बहुत सीरियसली स्टार्ट किया और ऊपर वाले ने भी जी।
डेडिकेशन भी तो थी ना, तभी तो होगा।
तो वेट लॉस ऐसे हो गया कि मुझे खुद को ही यकीन नहीं होता, और क्योंकि इतनी फास्ट हुआ तो मैं नोट भी नहीं कर पाया कि ये मैं ही हूँ। तो जब लोगों ने कहना शुरू किया, फ्रेंड्स ने, रिश्तेदारों ने कि यार तुम्हें क्या हो गया, तुम्हें क्या हो गया, देखो सबसे बड़ी जो है ना हमारे देश में फनी चीज़ क्या है, जब आप मोटे होते हो तो लोग कहते हैं वाह क्या सेहत है तुम्हारी, जब आप वेट लॉस करते हो कहते हैं तुझे कोई बीमारी होगी क्या।
हाँ, ये है, ये आप बिल्कुल सही बोल रहे हो। मतलब ये पॉइंट पकड़ा है कि उस टाइम कोई ये नहीं बोलता कि कोई बीमारी तो नहीं हो गई है तुझे, बस एक ही टोंट मारते हैं, खाता बहुत होगा या खाती
हाँ। नहीं, नहीं, उसको अच्छी अच्छी सेहत मान, मोटापे को कि हाँ ठीक है, खाते पीते यार तंदुरुस्त होना चाहिए,
हम्म पंजाबी में तो बोलते हैं ना खाते पीते घर के हैं हम तो।
कि कमज़ोर लग रहे हो तो क्या बात है, रोटी नहीं खाई, बीमार हो।
हम्म।
तो वो, वो वाली एक चीज़ थी। पर मुझे ये था कि ठीक है यार, मुझे जो अपने लिए करना है सो करना है, लोगों की बातें नहीं सुननी। तो इट हैपेंड एंड बाकी सब चीज़ें जो है टाइम के साथ एक्टिव हो गया और इधर उधर जाने लग गया।
चलती गई चलती।
फिजियोथेरेपी लेता था बहुत। तो मेरे फिजियोथेरेपिस्ट ने कहा मुझे इनफैक्ट सबसे पहले कि उसके फादर किसी मॉडलिंग एजेंसी में हैं दिल्ली में, तो उसने बोला कि सर आप ट्राई क्यों नहीं करते हो।
ओके।
तो मुझे लगा कि यार ये बंदा मजाक कर रहा है या बेइज्जती कर रहा है या क्या कर रहा है। मतलब ऑलरेडी मैं जैसे आपने बोला छप्पन सत्तावन साल का था और जो इंडस्ट्री के बारे में इम्प्रेशन है और मेरा भी यही था कि यंगस्टर्स की इंडस्ट्री है, फिट लोगों की, टॉल लोगों की एंड ऑल दैट। और जब आप बहुत साल तक ओवरवेट रहते हो, हर चीज़ से पहले जब आप अपने वेट की सोचते हो तो आपको वही आदत रहती है दिमाग।
एग्जैक्टली।
वेट लॉस होने के बाद भी आपका सबसे पहले फिक्र ये होता है कि यार इस कपड़े में मैं मोटा तो नहीं लगूंगा।
मोटा नहीं लगूंगा। हम्म।
तो मुझे लगा यार ये बंदा मजाक कर रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है। बट वो फिर एक के बाद एक चीज़ें होती गई और मैं उस एजेंसी में ऑडिशन के लिए पहुंच गया। बस उसके बाद मुझे बहुत ही अजीब, बहुत अजीब, क्योंकि जब मैं उस एजेंसी में एंटर किया तो मतलब मुझे लगा कि यार ये सब लोग तो छत जितनी हाइट वाले हैं, जो लड़के लड़कियां आए हुए थे, दे वर ऑल,
उस टाइम कैसा फील हो रहा था? ओके। बट नहीं आपकी हाइट भी काफ़ी ठीक है, अच्छी है अकॉर्डिंग।
हाँ मतलब बट एक वो कॉम्प्लेक्स होता है ना एज का, तो आप थोड़ा सा बैकग्राउंड में हो जाते हो कि यार इस एज में ये करने जा रहे हैं और ये सब
और फर्स्ट टाइम और करा था आपने, ये भी तो था ना।
फर्स्ट टाइम। तो मुझे लगा कि मेरी एज ग्रुप का तो यहाँ कोई भी नहीं है, तो मुझे क्यों बुला लिया है।
ओके।
बट वो आप यकीन मानिए कि उस सारे क्राउड में से उन्होंने सिर्फ मुझे ही साइन किया। और मुझे लगा कि अब ये अगर कर ही रहा हूँ मैं जब ऑडिशन से पहले, तो फिर इसको मैं पूरी शिद्दत से करूँगा।
वेरी नाइस।
This is one chance that life is given. हो सकता है ये दोबारा मुझे बुलाए ना कभी ऑडिशन पे, तो आप आ गए वो तो कर दो। तो फिर मैंने बहुत एक्साइटमेंट में ऑडिशन जो है वो पूरा मतलब I gave it my best shot.
अच्छा मैं लुक्स की बात करूँ तो लुक्स पहले के अकॉर्डिंग चेंज हुए हैं आपके या पहले भी लुक्स सेम थे?
जी बहुत चेंज हुआ है, बहुत चेंज हुआ है। मैं जब ऑडिशन देने गया था तो मेरे लंबे बाल थे और अभी थोड़ा मतलब
शॉर्ट करवा ली।
हाँ मतलब इतना फिट नहीं था क्योंकि नया नया वेट लॉस हुआ था, कॉन्फिडेंट नहीं था क्योंकि मुझे चलने में दिक्कत आती थी, तो मेरी चाल से पता लग जाता था कि ये कुछ इनको मतलब प्रॉब्लम है चलने में, तो वो सारे इश्यूज तब थे
वो शायद उस बीमारी की वजह से।
उस बीमारी की वजह से, और उसी चीज़ की फिजियोथेरेपी ले रहा था, मतलब मुझे सीखना पड़ रहा था।
मतलब आपको देख के मतलब लगता नहीं आपने इतना सब कुछ फेस किया, उसके बाद मैं कैसे इंसान से बात कर रही हूँ जो खुश दे रहा है एकदम, है ना?
जी सब सब कुछ अंदर रहे आपके तो बेटर है, अगर शक्ल से दिखने लग गया तो फिर ज़िंदगी का फ़ायदा क्या।
किसी किसी का फेस भी बता देता है ना।
नहीं, बट मुझे लगता है कि स्ट्रगल जो है वो आपके अंदर रहे तो बेटर। आप आप बाहर से अगर आप हार गए, सबको पता लगने लग गया देख और वो उन दिनों बहुत होता था। मैं किसी मॉल में जाता था जब मैं थोड़ा ठीक हो रहा था घूमने के लिए और मेरे से चला नहीं जाता था प्रॉपर और वेट भी मेरा अराउंड नाइन्टी के जी था उस टाइम।
ओके।
तो जो मॉल की अथॉरिटीज़ हैं गुड़गांव में एक मॉल है बड़ा, उन्होंने मुझे अलग बुलाया एंड they said कि आप इस मॉल में मत आया करो। I said why? कहते हैं आप ऐसे मतलब शराबियों की तरह आप यहाँ पे घूमते हो, आप जैसे ड्रग्स लेते हो या शराब लेते हो तो हमारे मॉल पे गलत इन्फ्लुएंस। वो एक फ़र्क बात है कि वहाँ पे बाद में मुझे ऑनर किया गया उस पे और that is a separate issue.
उस टाइम बड़ा वो टाइम जब आप ये बातें सुन रहे थे और फिर बाद में ये
जी बहुत शौक लगता है। I came back home, I cried a lot और मैंने अपने ब्रदर इन लॉ को बोला कि यार इस तरह से मुझे बोल दिया गया तो कैसे होगा। तो उसने बहुत मेरे को हिम्मत दी कि कोई बात नहीं, मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ, मैं बात करूँ। सॉरी,
कोई बात नहीं, होता है ना कि दिल में जब होता है ना जज्बात रह जाते हैं, आ जाते हैं सामने।
मतलब कुछ चीज़ें हैं जो मुझे अभी तक अपसेट कर देती हैं, मेरी अपनी स्ट्रगल नहीं मुझे अपसेट कर देती, और जो लोगों का एटीट्यूड था मेरे टुवर्ड्स उस टाइम, मतलब बहुत कई लोग बहुत क्रूअल होते हैं, वो आपकी स्ट्रगल को या
वो ईश्वर आपकी परीक्षा ले रहा था कहीं ना कहीं उस टाइम, और अगर आप उस टाइम हार जाते तो आज इस मुकाम में शायद आप नहीं होते। आपका वो धैर्य आज इस मुकाम पर आपको लेकर आया है।
अब बट मुझे लगता है कि हमें थोड़ा काइंड हार्टेड होना चाहिए ज़्यादा, किसी को देख के जज नहीं कर देना चाहिए कि अगर ठीक से चल नहीं पा रहे तो शराब पी होएगी, बात नहीं कर पा रहे, ज़बान लड़खड़ा रही है तो ड्रग्स पे होंगे।
होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, नहीं करना चाहिए। हम्म।
There are so many issues जिससे लोग सफ़र कर रहे हो सकते हैं, तो उनकी स्टोरी जानो, थोड़ी सी बातचीत करो, उसके बाद फिर
अगर आप आपकी स्टोरी अगर वो जान लेते तो आज मेरे सामने ये जो फेस है वो मैं नहीं दिखता ना।
मतलब तब मेरे में वो कॉन्फिडेंस भी नहीं था कि मैं जवाब दे पाता।
हाँ बिल्कुल।
तो मतलब मैं बता देता हूँ कि हाँ तुम ये गलत बोल रहे हो, तब तो मैं अपने आप में गुम हो जाता था कि नहीं यार मेरे में ही कमी है। अब मुझे ऐसा नहीं लगता, अब मुझे लगता है दूसरों की सोच में कमी, तो वो एक शिफ्ट जो है वो
बिल्कुल, क्योंकि आप जो सोचते हो, आप अब आपको अगर आपके जैसा पहले जो आप थे वैसा कोई दिखेगा तो आपको क्या होगा कि आप उनसे बात करना चाहोगे।
मैं किसी को भी जज नहीं करता। This this is the best lesson I have learned अपने सारे जर्नी में से कि मैं बिल्कुल नॉन जजमेंटल, मैं किसी को देख के, उसकी हैबिट्स को देख के, कपड़ों को देख के, खाने की आदतें या religion, class, colour of skin, gender, कितनी तरह कितने जेंडर रिकग्नाइज्ड हैं, मैं किसी को देख के मेरे दिमाग में कभी ये नहीं आता कि ये ऐसा है तो क्यों। It's all right, सब अपनी जीवन जी रहे हैं और सबको जीने का उतना ही हक।
बिल्कुल हक है,
सो, मैं भी बिल्कुल मतलब जैसे मैं ड्रेसअप करता हूँ या जैसे दिखता हूँ, आई डोंट केयर लोग क्या जज करते हैं, मुझे अच्छा लगता है मैं करूँगा, मेरी ज़िंदगी है, मैं जानता हूँ मैं कहाँ से आया हूँ।
होना भी नहीं चाहिए। मैं खुश हूँ, हाँ एग्जैक्टली, मैं खुश हूँ, मेरे साथ के लोग जो मुझे देख रहे हैं वो खुश है, मेरे लिए वही इनफ है। मुझे दुनिया से क्या करना, और दुनिया थोड़ी चला रही है ना।
एग्जैक्टली। मेरे मदर जो है 97 ईयर्स के हैं, वो उस ज़माने से है, बट जैसे मैं ड्रेसअप होता हूँ वो सबसे पहले तारीफ करते हैं।
माँ तो माँ होती है ना, वो मतलब सबसे ज़्यादा खुशी माँ को होती
क्योंकि जो स्ट्रगल जिन्होंने देखा होता है आपका, फिर वो लोग आपको जज नहीं करते।
है। बिल्कुल।
वो दुनिया का तो क्या है, तो चलता रहता है।
चलता रहता है। सो dinesh जी, अभी हम बात कर रहे थे आपकी पास्ट की, अब मैं प्रेजेंट की बात करूं तो लाइफ कैसी चल रही है, कितना अच्छा लग रहा है अब वो फेस को देखकर इस फेस पे आना कैसा फील होता है खुद के लिए?
हाँ।
सबसे पहले तो खुद के लिए।
अ, मेरे पास शब्द नहीं है कि मैं कैसे इस चीज़ को डिस्क्राइब करूँ, क्योंकि बहुत रूटीन ज़िंदगी थी मेरी अ, ये model actor बनने से पहले, और फिर बीमार रहा और सोचा नहीं था कि मैं model actor बन जाऊँगा, मतलब कोई प्लानिंग ही नहीं।
हम्म।
एक होता है ना कि आप बचपन से प्लान करते हो या ये यंग एज में सोचते हो कि मैं model बनूंगा बनूंगी या actor बनूंगा, ऐसा कुछ था ही नहीं।
हम्म। गोल्स होते हैं अपने।
तो मेरे लिए ये इतना 360 डिग्रीज का वो है कि मैं अभी तक खुद ही नहीं इस चीज़ को पूरी तरह से ग्रेस्प कर पाया कि, और जिसे कहते हैं कि मतलब एक जो मेरा आज के दिन जो सक्सेस का पोजीशन है या लोगों का जो प्यार मिल रहा है, उसको मैं खुद ही मतलब पूरी तरह से <laughs> अभी रियलाइज़ नहीं कर पाया, क्योंकि आदत नहीं थी कभी भी, सोचा नहीं था कभी भी। अच्छा लगता है और मुझे जो है ये लगता है कि खुशी से ज़्यादा ग्रेटिट्यूड जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट एक क्वालिटी है।
इम्पोर्टेंट है।
तो हालांकि मैं थोड़ा इमोशनल हूँ, बट मेरा मानना यह है कि ज़िंदगी में अगर दो चीज़ें हैं आपके पास, एक तो सेंस ऑफ ह्यूमर, कि आप गंदी से गंदी सिचुएशन में भी अगर हंस सकते हो, और दूसरा सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड कि हर चीज़ के लिए आप कहो कि यार थैंक गॉड, जो भी हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छा होएगा, लोग इतना प्यार दे रहे हैं, इतना ट्रैवल इन्वॉल्व है, इतना फेम इन्वॉल्व है, कोई शहर ऐसा नहीं है।
हम्म, वो तो मस्ट है।
हालांकि जब आप model actor सक्सेसफुल होते हो तो शहर देखने का एक बहुत यूनिक तरीका होता है कि आप फ्लाइट से गए हो, जितना आपने गाड़ी पे से शहर देखा और लोकेशन पे गए हो, होटल पे गए हो, और फिर वापस वहाँ से फिर फ्लाइट पे, उस हिसाब से सारा इंडिया देखा हुआ है।
बिल्कुल। हम्म। तो अब मतलब ये मान लें कि वो फेज से आगे dinesh जी खुश हैं अब।
जॉयफुल, जॉयफुल जिसको कहते हैं कि हाँ मतलब आनंद, आनंद।
तो कभी वैसे तो फ्री टाइम रहता नहीं होगा, तो फ्री टाइम रहता है तो क्या करते हो?
आई जस्ट हैंग आउट, मतलब फ्रेंड्स के साथ और फैमिली के साथ, या अकेले, मुझे अकेले घूमना भी बहुत अच्छा लगता है। एंड uh, मतलब अब थोड़ा सा इस स्टेज पे लगने लग गया कि लोग इतना मतलब इंटरफियर ना करें, मगर थैंक गॉड कि वो भी हो रहा है, अच्छी बात। कई बार ये होता है कि आप थोड़ी प्राइवेसी जो है वो, क्योंकि कई बार आप, जब मैं खाना खा रहा होता हूँ या चाय पी रहा होता हूँ या बिल्कुल मूड में नहीं होता तो ऐसे माहौल में फिर, but I appreciate thank God लोग आते हैं पास और बात करते हैं।
समटाइम्स होता है ना कि मूड स्विंग्स हो जाते हैं, अभी भी कहीं ना कहीं।
मैं वो जितना झूल लिया। वो, वो वाले स्विंग पे नहीं चढ़ता अब मैं। मूड स्विंग मतलब मेरा ये मानना है कि इमोशंस जो है ना, आप इंसान हो तो हर इमोशन एक्सपीरियंस करने के लिए आप दुनिया में तो मन को मारते रहोगे कि यार मैं इतना मैच्योर हूँ, जैसे अभी हुआ था कि मुझे रोना नहीं है सबके आगे, क्यों नहीं?
आए हो बिल्कुल।
मेरा मन किया मैं रो लिया, मेरा मन करेगा मैं हंस लूँगा, मन करेगा मैं उठ के डांस कर लूँगा, गाने गाने का। तो दिमाग को खुला रखो, जितना दबाएंगे उतना वो फटेगा।
ये बात तो फैक्ट है कि फ्री माइंड होना चाहिए तब भी आप कुछ कर पाते हो, अपने गोल सेट कर पाते हो।
एक्सप्रेस योरसेल्फ फ्री, वो ठीक बैठता है या नहीं बैठता,
क्योंकि आजकल डबल फेसेस मैंने ज़्यादा देखे हैं, इंसान अंदर कुछ और सोच रहा होता है, जुबान पे कुछ और होता है।
पर वो पता लग जाता है। जो ऑनेस्ट लोग होते हैं उनको पता लग जाता है कि ये फेक जा रहा है। <laughs> तो ठीक है, सबका अपना जीने का तरीका है।
तो bollywood में आना, उसके बाद सारी चीज़ें आपके लिए नई नई रही होंगी उस टाइम, तो फिर कैसे यार?
जी। अरे बहुत एक्साइटमेंट होती थी शुरू में।
अच्छा।
फर्स्ट मूवी जो मैंने साइन की, बहुत कम लोगों को पता है कि मैंने वीरे दी वेडिंग एक पिक्चर आई, सोनम, करीना, स्वरा भास्कर, तो उसमें मेरा बहुत साइडली रोल था।
ओके। हाँ, वीरे दी वेडिंग। सोनम, करीना इस ओके।
चाचा जी बने हुए हैं करीना कपूर के, और वो बस एक बार कीर्तन में खड़ा हुआ था मैं, एक बार शादी की उसमें था, मगर सब कुछ देखता रहता था मैं, ऑब्जर्व करता था कि यार ये कैसे कैमरा एंगल्स को फेस करते हैं, पब्लिक के साथ बिहेव कैसे करते हैं, प्लस उनका जो स्टाइलिंग और ड्रेसिंग का था वो इतना एलेबोरेट था सबका, जो हीरोइंस थी, तो वो एक बिल्कुल डिफरेंट जोन में सारी चीज़ें नोट करता था।
ओके, ओके।
सेकंड मूवी जब मैंने की तो दैट वाज भारत, सलमान खान जी के साथ, और मुझे बिल्कुल बताया नहीं गया कि मूवी किसके साथ है और क्या, बस मुझे अपने रोल का पता था कि मैं ऐसे मतलब दूसरे कंट्री में हूँ और पार्टीशन के बाद बच्चा इधर आ गया और फिर एक स्ट्रगल है उसको ढूंढ, तो बस एक एक सीन था मेरा सलमान खान जी के साथ और that was the entire role I had. But वो वहाँ से मुझे समझ आया कि स्टार्स क्या होते हैं, you know there was
उस टाइम मिले होंगे सलमान से, सोनम, करीना, इन लोगों से, तो कैसा एक्सपीरियंस था? मतलब ये नॉर्मल जैसा ही है।
देखिए फर्स्ट मूवी में तो किसी से बातचीत हुई बिकॉज वो I was like an extra, तो उन्होंने भी तवज्जो नहीं दिया, मगर इसमें इम्पोर्टेंट रोल था।
ओके। okay.
हाँ जी, तो वन टू वन उनके साथ सीन था, तो उनसे बातचीत भी हुई है।
सलमान की मूवी में, भारत में, ओ
Katrina was there, Sunil Grover was there. First time मुझे समझ आया कि स्टार्स क्या हो। uh, मगर शुरू से जो है ना मेरे में इतनी कूलनेस रही है कि मैं फेस पे नहीं आने देता, बिकॉज मुझे लगता है वो एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट है, वहाँ आपको प्रोफेशनल तो मैंने किसी को नहीं बोला कि फ़ोटो खिंचा, बाद में मुझे बड़ा रिग्रेट हुआ कि एक फ़ोटो नहीं लेता, ठीक है वो फिर स्क्रीन पे आ गया तो सबको पता
करना पड़ता है।
मतलब आज तो dinesh जी आपके साथ फ़ोटो खिंचाने के लिए लोग तरसते होंगे, पहले आप सोचते होंगे कि यार मैं क्या, अब ऐसा कैसा, मतलब कैसा लगता है अब एक सेलिब्रिटी
अच्छा ही है लाइफ में जो भी हो रहा है सब कुछ अच्छा है। आई लव, मैं जिंदा हूँ, जी रहा हूँ, एक्टिव, बाहर जा रहा हूँ, कुछ काम कर रहा हूँ, नाम कमा रहा हूँ, मेरे लिए इतना ही बहुत।
सब चीज़ को आप एक्सेप्ट करते हो? मतलब वो लग नहीं रहा कि मैं एक खुश दिल इंसान से, मतलब जो जिसका ऐसा फेस भी रह चुका है उससे बात कर रही हूँ। मतलब मुझे खुद अच्छे सा लग रहा है कि यार पॉजिटिविटी होती है ना एक इंसान के साथ आती है, वो पॉजिटिविटी आती
तो वो जो जिस दौर से मैं निकला हूँ वो आपको बहुत कुछ सिखाता है।
है। हाँ बिल्कुल, नॉट.
अगर उसमें भी नहीं सीखा तो फिर उससे भी गंदे दौर में जाऊँगा, तो इससे अच्छा सीख ही लो and be a better human being कम से कम।
अच्छा, फिटनेस की मैं बात करूँ तो आजकल लोग अपनी सेहत पर ध्यान नहीं देते हैं, the age of thirty, thirty five, तो आप उनको क्या मैसेज देना चाहते हो कि अपनी बॉडी पे थोड़ा सा ध्यान दो, क्योंकि कहते हैं कौन देख रहा है, हमें देखने वाला कोई नहीं है, हम ऐसे ही कुछ है।
वेरी सिंपल कंपैरिजन, आप जिस घर में रहते हैं अगर आप उसको गंदा रखेंगे तो तकलीफ आपको ही होएगी, है ना, वो बदबू आपको ही आएगी और गंदे हालात में रहने की वजह से आप जो है वो प्रोग्रेस नहीं कर पाएंगे। तो बॉडी तो एक ऐसी चीज़ है जिसमें हमें घर तो फिर भी बदल जाते हैं, बॉडी में तो हमें सारी उम्र रहना है, आखिरी सांस तक रहना है।
हम्म।
तो मेरा तो एक ही फॉर्मूला है कि अपना ध्यान जो है ना वो बहुत पैशनेटली सारी चीज़ों से ज़्यादा रखो, लव योर सेल्फ द मोस्ट। और कई बार मुझे बड़ी फ़नी चीज़ें हो जाती हैं, जैसे मुझे इंस्टाग्राम पे लोग कहते हैं कि सर ब्रेकअप हो गया, मेरा तो मरने का दिल करता है।
हाँ।
मैं कहता हूँ भाई ब्रेकअप तो क्या है, मतलब तो अब खुद से एक ब्रेकअप मत करो, अपने आप से तो पहले प्यार करो, और जिस बॉडी में आपको रहना है उसका ध्यान रखो, बाकी चीज़ें
आपने ये बोला तो मुझे एक चीज़ और याद आ गई कि आजकल की जनरेशन में ये सब कुछ चीज़ें हो रही हैं कि ब्रेकअप हो गया तो सुसाइड अटेम्प्ट कर लेना, मतलब अपनी फैमिली के लिए नहीं सोचते हैं, जो हमारे पीठ पीछे, मतलब जो हमारे लोग हैं जिन्होंने हमें जब
Family is taken for granted, तो रहेंगे ही हमेशा, कहाँ जाएंगे बेचारे।
लेते हैं आजकल। तो वो चीज़ मतलब मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि चीज़ें गलत जा रही हैं अब ट्रैक से।
हाँ, थोड़ा थोड़ा गलत जा रही हैं आप अपने आप को।
ये मिसकम्युनिकेशन की वजह से होता है या फिर
देखिए मैंने मैंने एक लेसन बहुत बड़ा है सीखा है कि अपने फाइनेंसेस, आपकी इमोशंस और आपका जो प्राइवेसी स्पेस, ये किसी हालत में किसी के लिए कॉम्प्रोमाइज़ आप मतलब मैं थोड़ा सा मतलब इस सिस्टम के भी अगेंस्ट हूँ कि पेरेंट्स इतना सेक्रीफाइस करते हैं बच्चों के, एंड में उनको मिलता क्या है? अगर थोड़ा सा अपने लिए भी रख लेते तो ज़िंदगी आराम से निकल जाती। बट हमारे देश में सेक्रीफाइस का जो माहौल है वो बहुत ज़बरदस्त है। तो मेरा ये कहना है कि अपने आप को कभी मत, Always think of yourself first और फिर तभी आप लोगों को दे पाओगे उनके लिए कर।
दे पाओ।
आप खुद ही नहीं रहे, आप
तो डेडिकेशन इतना दे देते हैं कि सब कुछ first day second day one month में ही सब कुछ हो जाता है।
सैक्रिफाइस।
फिर उसके बाद बोलते हैं कि नहीं अब तो मुझे सुसाइड करना है। वो मेरी लाइफ से जा चुका है या जा चुकी है, हम कुछ नहीं कर सकते।
इतना आप दूसरों के लिए अगर कर दोगे, वो रिटर्न तो कर नहीं पाएँगे, तो फिर आपको शिकायत नहीं होगी और फ्रस्ट्रेशन और सारे गंदे ही लगेंगे कि मैंने तो यार उस पर कल होटल में इतना बड़ा बिल पे कर दिया, आज उसने मुझे चाय भी नहीं पूछी, क्या थर्ड क्लास आदमी है।
नहीं कर ये है जनरेशन में है, ये है।
That is wrong.
अच्छा मैं लव लाइफ की बात करूँ तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है उसमें?
मतलब किसका, लोगों को देख के या मेरा अपना?
आपका पर्सनल आपका जानना चाहूँगी।
आ, मैं तो मतलब I I love my work and I love myself और अभी किसी को इतनी तवज्जो नहीं देता कि वो मेरे तक पहुंच पाए।
Okay। नहीं, सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई तो एक इंसान होता है या रहा होगा।
Yes, my sister is there, my brother in law is there. मेरा छः साल का भांजा है जो मेरा जीवन है, मैंने यहाँ उसका टैटू भी बनवाया हुआ है, अभी वो दिखेगा नहीं, वो जस्ट है उसका नाम।
ओके। हाँ ये
फैमिली को आप प्यार क्यों नहीं कर सकते? मतलब प्यार जो है वो आपको जो जिस सेंस में आप कह रहे हैं वही क्यों ज़रूरी?
हाँ, ये भी
Your family is there for you, you should love your family first. और वहाँ से आपको इतनी इमोशंस मिल जाती हैं कि ज़रूरत ही नहीं पड़ती। और मैं तो काम पे इतना फोकस्ड हूँ, मतलब I am not a boring person. अगर आपको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत बोरिंग होएगा कि इसकी लाइफ में, ठीक है, there are people I meet, I have a lot of fun, बहुत से फ्रेंड्स हैं जिनके साथ हैंग आउट करता हूँ, बट इतना पर्सनल स्पेस किसी को नहीं दिया।
ये तो बहुत ही अच्छी बात है। खुद के लिए भी अच्छा है कि खुद खुश रहना चाहिए। अब देखो खुशी कहीं भी मिले, फैमिली के साथ मिले या कहीं और फ्रेंड्स में मिले, कहीं भी मिले, खुश रहना मैटर करता है।
देखिए डेफिनेशन जो है ना वो प्यार की एक बड़ी अजीब हाँ जी।
अब गलत बना दिए लोगों ने, आई थिंक मुझे ऐसा लगता है ना।
अगर आप अपना फ़ोन नहीं मुझे दिखा रहे, अगर आप अपना पासवर्ड मुझे नहीं बता रहे, तो आपको मेरे से प्यार, but that is nonsense, that is nonsense.
<laughs>
Phone check कराओ, कहाँ गए थे, किसके साथ थे, कितने बजे, क्या झूठ बोला, सच बोला, तो इससे अच्छा आप ऐसे
वो बाउंड्री नहीं होनी चाहिए। और आपका तो प्रोफेशन भी ऐसा है कि टाइम का कोई वो ही नहीं रहता।
टाइम का नहीं रहता और ऑपोजिट जेंडर के बहुत ब्यूटीफुल लोगों के साथ मिक्सअप करना पड़ता है, तो हमेशा ही
<laughs> ओके, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, थोड़ा और जानना चाहूंगी।
<laughs> मतलब दिस द प्रोफेशन ऑफ क्या कहेंगे, मतलब नॉट एक्टिंग बट मॉडलिंग जो है that is a profession of beautiful people, you know everybody here is gorgeous looking, so interaction भी ऐसे लोगों से रहता है। तो अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान है जो इस प्रोफेशन से नहीं है तो वो कभी समझ नहीं पाएंगे, तो वो एक वो हमेशा फ्रिक्शन रहेगा कि उसके साथ क्यों किया, उसके साथ शूट नहीं करना।
हम्म। हम्म।
मुझे याद आया इस पे एक बात, एक को model थे मेरी एज के जब मैंने स्टार्ट किया, तो उनकी बीवी जो है वो उनको शूट पे अगर उनको कपल शूट था हस्बैंड वाइफ और वो बहुत ओल्ड थे, मेरे से भी बड़े थे, तो उस शूट पे जाने नहीं देती थी उनकी वाइफ।
Okay. ओके। ओके।
घर से सिखा के भेजती थी कि किसी का हस्बैंड तूने एक्टिंग भी नहीं कर। तो हुआ यह कि वो अच्छे भले गुड लुकिंग हैंडसम आदमी थे, बट वो वेले होके घर पे बैठे, क्योंकि हर सेटअप के अंदर एक इस एज में तो फैमिली सेटअप ही दिखाएगी कि आपकी बीवी है, बच्चे हैं, आप कुछ काम कर रहे हो या जैसे भी है, फैमिली सीन्स, तो वो बेचारे कर ही नहीं, better off like
हम्म। <laughs> आप फ्री हो तो ठीक लगता है, कोई मतलब वो नहीं है, डाउट नहीं कर रहा, कोई बार बार कॉल करके परेशान नहीं कर रहा है, कहाँ हूँ, क्या है, कैसा है। ये चीज़ बहुत अच्छी भी लगती है, बट कभी एक टाइम पीरियड आता है जब लगता है कि नहीं यार, हमारे साथ भी कोई होना चाहिए था जिसको हम अपनी बात कह सकते।
it is how you take people ना। मैं जैसे मैंने बोला, मैं अपने सिस्टर ब्रदर इन लॉ, मेरी मॉम,
खुद के लिए भी लगता है ना, देखो एक टाइम पे वो भी वो भी सिस्टर है, वो भी मैरिड है, वो भी अपने में रहती होंगी, मम्मी जो है वो उसमें रहते होंगे
हाँ बट मतलब लकीली अगेन किस्मत की बात है कि मेरा जो वो सेटअप है मेरी सिस्टर, वो लोग मेरे से उतना ही इंटरेक्ट करते हैं जितना वो आपस में।
हम्म। Okay.
They have never you know let me, क्योंकि पहले तो मैं बीमार, तो मुझे वो अटेंशन मिलती मिलती।
जी। नहीं।
जब ठीक हुआ तो उनको लगा कि हम तो यंग हैं और बहुत चांस आएंगे घूमने फिरने के, तो वो कहीं भी जाते थे till now they make sure कि अगर मैं फ्री हूँ तो मैं उनके साथ हॉलीडे पे या उनकी एक्टिविटीज़ में या मूवी देखने या आउटिंग पे साथ जाऊँ।
हम्म।
तो जो मेरा भांजा है अ, वो कई बारी मतलब क्योंकि इसी माहौल में बड़ा हुआ है, तो उसकी नज़र में family is mummy papa and मामू।
हम्म। हम्म। हाँ, वो
तो जिनके घर में मामू नहीं होते वो उन बच्चों को कहते हैं कैसे बच्चे हैं, इनके घर में मामू ही नहीं है। <laughs> So it is how you know society एक ऐसी चीज़ है जिसके नॉर्म्स को आप जितना पुश करना चाहो कर, जो चीज़ आपको खुशी दे रही है। It's not a typical family.
हम्म।
मुझे बहुत शुरू में फेस भी करना पड़ा अपने ही परिवार से कि तू बहन के साथ कैसे रहेगा, मैरिड है उसकी, बट उन लोगों ने कभी ऐसा शो ही नहीं किया।
हम्म। करना पड़ता है। हम्म।
और अब तो बहुत नेचुरल हो गया है कि एक नई एग्जाम्पल सी सेट हो गई है कि मेरी फैमिली जो है वो टिपिकल फैमिली नहीं है, but it is a family, it's a soul family.
अगर हम सोसाइटी की सोचेंगे तो हम कभी कुछ नहीं कर पाएंगे, मुझे ऐसा लगता है। और अगर हम अपनी और अपनी फैमिली की सोचते हैं ना तो हम बहुत कुछ कर जाते हैं।
अब बिल्कुल जो आपका सेटअप है आपको उसी में खुश करना।
और हम चीज़ें ना अपने आसपास के एटमॉस्फेयर से सीखते हैं, अपनी फैमिली से सीखते हैं, वही चीज़ हम सामने करते हैं।
मैंने थैंक गॉड कि मेरी बहन मेरे से उन्नीस साल छोटी है।
उन्नीस साल छोटे।
जी जी, और उसका पति मेरे से अठारह साल छोटा हो, तो उनका सारा माइंडसेट जो है वो यंग है उस हिसाब से।
ओके। हम्म।
और जो मेरा अपना जो सेटअप है, जो मेरा फ्रेंड सर्कल है, कोई भी थर्टी फाइव से ऊपर का नहीं है। वो इसलिए एक फ्रेशनेस जो है, एक एनर्जी और नए आइडियाज़ जो है वो दिमाग। और मेरी अपनी सोच ऐसी है कि मैं बैठ के जो है ना कि आज प्रॉपर्टी का रेट क्या चल रहा है, उसके बच्चे ने क्या किया, दवाई कौन सी ले रहे हो, ब्लड प्रेशर की गोली खाई के नहीं, वो it's not a part of my system.
ऐसी बातें करने में तो मतलब ऐसा लगता है कि <laughs>
तो आई एम लकी।
फैशन की बात करो तो आजकल हर कोई अच्छा दिखना चाहता है। हम जो है actor या model को देख के ही अपना ड्रेसिंग सेंस चेंज करते हैं। आपने भी अपना एक बिजनेस स्टार्ट किया है, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
मतलब it's a passion again, because मैं अपने काम को बिजनेस या उस प्रोफेशन वाली कैटेगरी में नहीं डालता। बहुत देर से तमन्ना थी जब मैं अभी model बना ही था कि यार दूसरों के लिए काम करता हूँ, दूसरों के लिए रैम्प वॉक करता हूँ और दूसरों के कपड़े डालता हूँ, तो एक अपना गारमेंट्स का जो लाइन है वो बनाया जाए। और जब धीरे धीरे पॉपुलर हो गया, मतलब बिजी था तो सोच नहीं पाया इतना, तो लोग मैसेज करने लग गए कि सर आपके कपड़े बहुत डिफरेंट होते हैं, बहुत हटके होते हैं, तो हम ये कपड़े कहाँ से ले सकते हैं। तो फिर मैंने अपने फ्रेंड जो मेरे बिजनेस पार्टनर है उनसे डिस्कस किया कि यार क्यों ना अपना ही एक बड़ी देर से तमन्ना शुरू कर दें। तो उनकी जान पहचान में एक और लेडी थी जो ऑलरेडी अपना एक डिज़ाइनिंग लाइन चला रही हैं, तो उनसे मीटिंग किया और वो सारी चीज़ें जो है हो गई।
ओके।
तो डी मास्क के नाम से, हाँ जी, Dinesh Mohan अनीशा सुशांत कुमार, और जो एब्रीविएशन है डी मास्क, वो बड़ी एप्ट लगी कि आप किसी भी एज में जो है ना अपने मास्क उतार के जो आपके अंदर डिज़ायर है कपड़े डालने की, जो रियल डिज़ायर है कि मैं मैं ऐसा दिखूं या मैं ऐसी दिखूं, तो उसको आप किसी भी एज पे, किसी बॉडी साइज़ पे, किसी भी कलर ग्रीड में पूरा कर सकते हो।
डी ओके। ओके। हम्म।
तो उस कॉन्सेप्ट को बेसिकली स्ट्रीट वेयर लुक है जो मैं अभी अपने ही कपड़े डाले हूँ।
ओके। ओके, ये आपने खुद डिज़ाइन की।
जी।
Nice.
Flowy, breezy, cool, funky, not related to any age, mostly unisex, जो कोट में उतारूँ तो इसको कोई लड़की भी डाल सके, इस टाइप के कपड़े हैं।
Okay.
लंबे लंबे रोब्स हैं, केप्स हैं, इस तरह के गारमेंट्स हैं।
तो जब आप अ, ये आइडिया कहाँ से आया मतलब आपके माइंड में कि ये भी करना है मुझे, क्योंकि आपको टाइम तो मिलता नहीं होगा और मोस्टली आप बिजी ही रहते होंगे, उसमें ये एक फैशन डिज़ाइनिंग का
कि जो दिल में तमन्ना होती है उसको तो आप पूरा कर ही लेते हो, चाहे जितने भी आप बिजी हो। एट्स मतलब ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो इसी इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो मेरे को बड़ा सेफ लगता है कि हाँ यार इस इंडस्ट्री में ये एक नया काम शुरू कर सकते हैं।
हम्म। शुरू किया।
हाँ जी, तो एक प्रोडक्शन हाउस है मेरा जहाँ हम मतलब डी एम एस के प्रोडक्शंस, जहाँ हम मॉडल्स की ग्रूमिंग, ट्रेनिंग, उनको वॉक करना, कैमरा फेस करना, प्लस उनके पोर्टफोलियोज करते हैं।
ओके।
तो वो भी बहुत अच्छा चल रहा है। वो पहले स्टार्ट हुआ था, फिर ये कपड़ों वाला कि अब एक टीम तो है ही हमारे पास, एक ऑफिस है हमारे पास, तो क्यों ना ये गारमेंट्स वाला शुरू कर दिया जाए।
हम्म।
तो हमने अपना फर्स्ट शूट जो है वो पैंतीस थर्टी फाइव मॉडल्स के साथ किया है।
Okay.
And I am very happy to say कि सारे जो हैं वो मोस्टली सीनियर एज के थे, जो मुझे देख के इंस्पायर्ड और एनकरेज्ड फील करते हैं। और जिनसे भी बातचीत हुई उन सबने कहा कि सर एक दबी हुई डिज़ायर थी मॉडलिंग करने की जो आपके इस प्लेटफॉर्म से हमारी पूरी हुई है। तो बहुत अच्छा लगा।
उस टाइम बड़ा खुशी से लग, अच्छा लगता
अच्छा because women you know they family की कंपल्शंस हैं यंग एज में नहीं कर पाते। मगर अब माहौल ऐसा हो गया कि दे आर स्टेपिंग आउट और बहुत खुशी होती है देख के।
किसी के ड्रीम पूरा कर रहे हो ना आप, आप जब आपने कभी ड्रीम देखा होगा कि मैं ऐसा बनूं उस टाइम कोई फुलफिल करने वाला नहीं था आपने खुद की मेहनत ने आपको इस मुकाम पे पहुंचा है।
तो
और किसी और का ड्रीम आप फुलफिल कर रहे हो उसकी आप वो शाइन अच्छी लगता होगा।
जी एग्जैक्टली इस बिज़नेस को भी मैं उसी तरह से ले रहा हूँ जैसे मैं अपने काम को लेता हूँ।
जी।
It's not money related you know मैं इंडस्ट्री का अकेला ऐसा बंदा हूँ जो पैसे पे बजट पे बिल्कुल फिक्सेटेड नहीं हूँ।
ओके।
हालांकि इस टाइम पे मैं चाहूँ तो जो मुँह मांगा बजट मुझे मिल सकता है, मगर I am very cool very relaxed.
हम्म।
कहीं मैं ऐसे चला जाता हूँ और कहीं मतलब जैसे जो मेरा मन करता। तो इस बिज़नेस में भी मुझे लगता है कि if I can give back to people you know ऐसे कपड़े जिनमें उनके ड्रीम्स पूरे हो, उनको डालते ही लगे कि ओके मैं ही मैं हूँ दुनिया में, तो वो वाला फीलिंग है। तो इसलिए अफोर्डेबल है, बहुत सस्टेनेबल है कि जो कतरे में बची होती हैं जब आप नॉर्मल कहीं होते हो तो उनको जोड़ के उनसे कुछ क्रिएट करके, तो सब कपड़े मोस्टली इसी तरह।
ओके। तो उनके स्टार्टिंग प्राइस क्या है? स्टार्टिंग
They are very affordable, they are between the price of one thousand to five thousand.
ओ
जो सबसे एलेबोरेट कपड़े हैं वो पाँच हज़ार तक के हैं और जो नॉर्मल शर्ट्स हैं पैंट्स हैं वो बारह सौ पंद्रह सौ।
प्रोडक्शन की बात की आप काफ़ी प्रोड्यूसर से मिले होंगे।
जी।
वरुण गोस्वामी जी भी हैं एक जिनके साथ काम शायद आपने किया ना उनके साथ काम करके आपको कैसा लगा?
उन दिनों मैं बहुत बिजी था जब मुझे उनसे कॉल आया, ये लॉकडाउन से पहले की बात है सारी।
ओके ओके
और चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का टीवी कमर्शियल था, था और बड़ा यूनिक रोल था कि वो बच्चा जो है एडमिशन लेना चाहता है यूनिवर्सिटी में और वो हम लोग मान नहीं रहे एज पेमेंट्स एंड फिर वो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का जैसे नॉर्मल कमर्शियल होता है, but it was very well organised.
ओके
It was done somewhere in Noida, जैसे आज हम नोएडा में। बहुत अच्छा लगा, ग्रेट मेमोरीज। और उन दिनों क्या है, क्योंकि मैं नया नया था इंडस्ट्री में तो मुझे बड़ी एक एक्साइटमेंट रहती थी, अभी भी रहती है बट उतनी नहीं रहती अब। तो तब बहुत होता था, जा रहा हूँ शूट पे जा रहा हूँ, तो वो वाला एक फैक्टर था, तो बहुत अच्छा लगा जाके, बहुत अच्छा काम।
अब कॉमन हो चुका है। अच्छा कोविड के टाइम पे बहुत चीज़ें फेस कर रहे थे लोग तो आपकी लाइफ में भी आया होगा एक फेस क्योंकि सबकी लाइफ में सारी चीज़ें
जी। I I wish I can say that because दुनिया बहुत बुरे दौर से निकल रही थी, मगर As a model and actor आपको इंस्टाग्राम के थ्रू बहुत चीज़ें ओपन अप हो रही थी और एज एन इन्फ्लुएंसर आपको बजट मिल रहे थे और घर से ही आप होम शूट्स क्रिएट कर रहे थे।
कल रश आ रहा था। हम्म।
मैंने मेकअप करना सीखा।
मेकअप करना भी आता है ये और पता चला मुझे एक और चीज़ और।
वो रिंग लाइट के साथ आप कैसे अपने कैमरे अपने फ़ोन में शूट करते हैं वो सब सीखा। लाइक जाने लगे तो उसके लिए लोग पे करने लगे। I am very honest person, I don't hide things. दुनिया के लिए फेस बहुत गलत था तो पूरी सिंपैथी थी मुझे और डर भी था कि बीमारी से, but as a professional person तो बहुत ओपनिंग अप था कि लोग सब ऑनलाइन थे और अच्छा पीरियड रहा उस हिसाब से।
हम्म। आपके लिए।
uh, मतलब for models and actors working from home और अब तो सब सेटल्ड है ही है सबके लिए।
okay. खुशी की बात यह है कि अब सब कुछ करने के बाद खुश हूँ मैं, ये बोल सकते हैं।
जी।
ठीक है ना, अब मेरे लिए चीज़ें कॉमन हो चुकी हैं।
नहीं, कॉमन तो कुछ नहीं,
मतलब लाइक आपने मुझे बताया कि हाँ वो एक्साइटमेंट तो
मतलब लेवल फ़र्क आ गया क्योंकि पहले तो मैं कई कई किलोमीटर ऐसे ही चला जाता था कि आज मैं ऑडिशन पे जा रहा हूँ, आज मैं शूट पे जा रहा हूँ और ढिंढोरे पीटते हुए। अब थोड़ा क्वाइट हो गया हूँ, इतना बोलता नहीं कि हाँ मैं क्या करने जा रहा हूँ, ये इतना उधर ढिंढोरा नहीं पीटता अब सब चीज़।
ओके। लाइफ अचीवमेंट्स की बात करें तो जानना चाहूँगी कितने अचीवमेंट्स अभी तक मिल चुके हैं आपको।
कभी सोचा ही नहीं इस बारे में। मुझे लगता है तो जब आप नहीं रहोगे तो उसके बाद की बातें हैं, अभी तो चल रहा है प्रोसेस और कुछ प्लान नहीं किया हुआ।
मैनी मोर्स टू कम बोल सकते हैं।
बट मैं अचीवमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अपने करियर को असेस नहीं करता कभी। It is how much joy I have got it.
मतलब इतना सिंपल इंसान कैसे हो सकता है, मैं ये जानना चाहती हूँ।
जीने का
इतना सिंपल।
जिस टाइम इस इंडस्ट्री में मैं आया था तो मैंने बहुत सी बातें सुननी स्टार्ट की हुई थी, क्योंकि मेरी ऑडिशन में और फर्स्ट शूट में ऑलमोस्ट दो महीने का गैप, तो थोड़ा स्टडी किया तो बहुत सी बातें पता लगी।
हम्म।
तो मैंने डिसाइड किया कि मुझे अगर इस इंडस्ट्री में आना है तो अपने आप को बदलना नहीं, तो मैं जैसा था फर्स्ट डे पे वैसा ही अब तक हूँ, सिंपल हूँ तो हूँ, कॉम्प्लिकेटेड हूँ तो।
ठीक है।
सो, ऐसा अभी मतलब असेस करने का सोचा नहीं है और मन भी नहीं करता। ठीक है, मैं तो बहुत बड़े बड़े काम भी अगर किए हैं तो दो तीन दिन में मुझे भूल जाता कि मैंने क्या काम किया, और अवार्ड्स भी मिले हैं, बहुत कुछ हुआ है, बट उनके ऊपर आराम करना मुझे नहीं आता।
अच्छा, बड़ा अच्छा सा लगता होगा ना कि इंस्टाग्राम में इतना प्यार मिल रहा है लोगों को और लोग आपका वेट गाना, तो ये चीज़ तो है ना, जहाँ अच्छाई है वहाँ बुराइयाँ भी हैं।
गालियाँ भी बहुत मिलती हैं। जी।
तो लाइव आपका बस सेशन देखने के लिए लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहते होंगे, आप बोलते होंगे इस टाइम में लाइव आऊँगा, तो उस टाइम कैसा लगता है आपको?
तो मतलब अभी तो अनप्लान्ड ही चलता है, अचानक कभी भी मन किया तो आप लाइव चले गए।
तो लोग जुड़ते होंगे आपसे, क्वेश्चन करते होंगे, तो क्वेश्चन मोस्टली उन लोगों के क्या रहते हैं आपसे?
देखिए, मुझे तो मोस्टली लोग यही कहते हैं कि आप की फिटनेस का या आपकी फैशन सेंस का या आप हमारे लिए इंस्पिरेशन हो। बट जो चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं जब लोग ये मैसेज करते हैं कि आपकी वजह से हमें ज़िंदगी में वो, एक उम्मीद मिली है कि अगर ये इंसान कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं।
हम्म।
तो वो चीज़ मुझे वो उस तरह के कमेंट्स मुझे बेस्ट लगते हैं कि और उनका मैंने एक रिकॉर्ड भी रखा हुआ है मतलब इंस्टाग्राम में अलग वो बना के, क्योंकि मुझे लगता है कि जब अ, बिल्कुल बैठ जाऊँगा और कुछ नहीं कर रहा हूँ तो वो मैसेज पढ़ के बहुत अच्छा लगे कि लोगों ने कितना एक वो कहा कि जी आ, आपको देख के, आपकी स्टोरी को देख के हमें होप मिली है, हमने जीना सीखा है, कुछ करने का सोचा है, अपनी सेहत का ध्यान रखेंगे।
अच्छा। तो ऑलमोस्ट कितने फॉलोअर्स हैं आपके इंस्टाग्राम पे भी इस वक्त?
आ, शायद बात करते करते तीन लाख तीस हज़ार हो गए हुए क्या?
बात करते करते।
जी, go on increasing all the time.
Okay, तो आप ये बात भी है।
But who cares, क्या फ़र्क पड़ता है? जब बीमार पड़ूंगा तो उनमें से शायद एक भी नहीं आएगा।
नहीं आएगा। नहीं होते हैं कुछ वेल विशर जो आ जाते हैं।
One has to be realistic in everything. It's meaningless. कोई मायना नहीं है इसका जीवन।
तो जो कंटेंट रहता है आपका इंस्टाग्राम पे वो बेसिकली क्या रहता है? फैशन के ऊपर ही रहता है?
जो मेरा मन कर, टोटली ऑर्गेनिक, टोटली ऑर्गेनिक।
ओके।
मैंने किसी दिन बहुत उदास हूँ तो वो वाले वीडियोस डाले हैं, या मतलब मोस्टली मैं वॉक के चलते हुए वीडियोस डालता हूँ। अब तो क्रेज ही आ गया मतलब जो देख, तो मुझे उसमें कमेंट्स आते हैं कि आप तो चल चल के पूरी दुनिया नाप चुके होंगे।
हम्म। हम्म।
जो मन करता है बेसिकली वही पोस्ट कर देता। कुछ चीज़ें बाद में डिलीट भी करता हूँ।
<laughs> ये भी होता है आपके साथ?
बिल्कुल होता है, पहले एक बार पोस्ट कर देता हूँ।
अच्छा। नहीं, मुझे लगता है मेरे साथ ही होता है कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा कुछ टाइम बाद पोस्ट तो मैं डिलीट मार देती हूँ।
नहीं, नॉर्मली मतलब वीडियोस तो मेरे अच्छे ही आते हैं, बट कई बार मैं कोई ऐसी बात बोल जाता हूँ जो मुझे लगता है ये नहीं कहना चाहिए।
तो तब तक तो ट्रॉल हो जाता होगा ना।
होता रहे, बट मैं अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए कर देता हूँ। ट्रॉलिंग तो चलती रहे, गालियाँ तो सबसे कॉमन फीचर है इंस्टाग्राम, उससे तो आपको अपने आप को ध्यान हटाना ही पड़ता।
ये बात भी है कि ये नहीं होगा तो फिर पब्लिसिटी कहाँ से मिलेगी?
पब्लिसिटी की बात नहीं है, पर वेले लोग हैं बहुत, जो कई प्रोफाइल ऐसे हैं जो बने ही इसीलिए हुए गालियाँ देने के लिए, तो चल रहा है उनका काम, चल रहा है, चलता रहे।
लाइफ के रूटीन की बात करूँ तो रूटीन क्या रहता है आपका डेली का?
Daily I get up very early in the morning, around four thirty five I get up.
Okay.
अपना मतलब अभी क्योंकि मॉम के साथ हूँ तो उनको चाय बना के देना मुझे बहुत अच्छा लगता है, के लिए नींबू पानी बनाना एंड ऑल दैट.
अच्छा।
उसके बाद तो फिर और लोग आके किचन को टेक ओवर कर लेते, और वॉक पे जाता हूँ, जिम करता हूँ, थोड़ा सा स्विमिंग करता हूँ, और फिर ये मैसेजेस और ई ईमेल्स और फ़ोन कॉल।
स्विमिंग की बात तो तो मेरे को भी पता है कि आपको स्विमिंग बहुत पसंद है, है ना?
जी जी, बहुत बहुत। तो आई एम वेरी लकी कि अब ऐसे उस घर में रह रहा हूँ जिसमें बिल्कुल बाहर निकलते ही स्विमिंग पूल, तो जब चाहो उसमें चले जाओ, अच्छा लगता है।
पूल ओके।
तो ऐसे ही बस वो I sleep very late at night, around one one thirty, but that's मेरी बॉडी वैसे ही एडजस्टेड।
Okay. Okay.
अच्छा जा रहा है।
तो आज के सेशन में बहुत कुछ जानने का मौका मिला, बहुत सारी चीज़ें मुझे अच्छी लगी कुछ सुनने में, शायद मैं भी उस चीज़ को फॉलो करूँ। तो dinesh जी, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा मुझे, आप हमारे स्टूडियो में आए, थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए hindbuzztalks.